नमस्कार। राजस्थान में भाजपा की सरकार बने 22 दिन होने को चले हैं, लेकिन मंत्रिमंडल गठन अभी भी बाकी है। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के साथ ही उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी और प्रेमचंद बैरवा उप मुख्यमंत्री बने, लेकिन मंत्रिमंडल का गठन कब होगा? छत्तीसगढ़ में मंत्रिमंडल का गठन हुआ, साथ ही कल मध्य प्रदेश में भी मंत्रिमंडल का गठन हो चुका है, लेकिन राजस्थान में इसका इंतजार है। कयास लगाए जा रहे हैं कि कल यानी कि 27 तारीख को बुधवार को राजभवन में तैयारियाँ चल रही है। ऑफिशियल नहीं है, लेकिन बताया जा रहा है सूत्रों के अनुसार कि तैयारियाँ चल रही है। कल मंत्रिमंडल का गठन हो सकता है। कौन-कौन मंत्री होंगे इसको लेकर कयास लगातार लगाए जा रहे हैं। बड़े नाम और किस तरीके के लोगों को, वरिष्ठ और युवाओं को मौका मिलेगा या कौन किस लोगों को मौका मिलेगा, ये अभी तक नहीं पता है। छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में देखें तो मध्य प्रदेश में मिला जुला रहा है, जिसमें छह लोग ऐसे हैं जिनको पहली बार विधायक बने और उनको मंत्री पद दिया गया है। साथ ही वरिष्ठों को भी शामिल किया गया है। ऐसे में किरोड़ीलाल मीणा के साथ ही राज्यवर्धन सिंह राठौड़, गोपाल शर्मा जैसे कई नाम शामिल हो सकते हैं मंत्रिमंडल में। साथ ही आपको बता दें कि 22 दिन होने को चले हैं, मंत्रिमंडल गठन नहीं हुआ है। इसको लेकर पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने भी ट्वीट कर कहा है कि इस तरीके का हमने पहले कभी नहीं देखा। ज्यादा से ज्यादा तेरह दिन लगे थे, लेकिन इस बार 22 दिन हो चले हैं, लेकिन मंत्रिमंडल का गठन नहीं हुआ है। सरकार का कामकाज ठप है और ऐसे में कामकाज यानी कि काम की रफ्तार धीरे हो गई है। एक और बड़ी बात कल भजनलाल शर्मा ने कही, जिसको लेकर राजस्थान में लगातार भ्रम पैदा हो रहा था और कहा जा रहा था कि गहलोत सरकार की योजनाओं को बंद कर दिया जाएगा, लेकिन कल भजनलाल शर्मा ने साफ कर दिया है कि किसी भी योजना को बंद नहीं किया जाएगा, उन योजनाओं को बढ़ाया जाएगा, अपग्रेड किया जाएगा और अच्छी क्वालिटी के साथ जनता को मुहैया कराया जाएगा, यानी कि जनता को उपलब्ध करवाई जाएगी सभी योजनाएँ। हालाँकि कई योजनाएँ ऐसी हैं जिनमें छह-छह महीने से उनका फायदा नहीं मिल रहा है, क्योंकि चुनाव से पहले से उन योजनाएँ बंद पड़ी है और कहा जा रहा है कि चिरंजीवी जैसी योजनाओं को भी अब प्राइवेट अस्पताल लेने से मना कर रहे हैं, कह रहे हैं कि बकाया हमारा क्लियर नहीं हुआ है। इसको लेकर भी लगातार शिकायतें सामने आ रही है। कई योजना है, चाहे वो पशुपालकों को दुग्ध संबल योजना हो जिसमें मुख्यमंत्री की तरफ से पांच रुपए दिए जाते हैं। तमाम योजनाएँ अभी ठप पड़ी है, लेकिन जल्द ही मंत्रिमंडल का गठन हो और जल्द इन योजनाओं का लाभ जनता को पहुँचे, ये जनता भी उम्मीद कर रही है। लेकिन मंत्रिमंडल गठन में यह देखना होगा कि किनको मौका मिलता है, क्या किसी निर्दलीय को भी मौका मिल सकता है, क्योंकि कई निर्दलीय ऐसे हैं, चाहे प्रियंका चौधरी हो, जीवाराम चौधरी हो या फिर रविंद्र सिंह भाटी हो, जिन्होंने अंदरूनी रूप से भाजपा को समर्थन दिया है, लेकिन अभी फ़िलहाल ये मुमकिन नहीं लग रहा है कि निर्दलियों को मंत्रिमंडल में जगह दी जाएगी। लेकिन संभवतया कल मंत्रिमंडल का गठन हो सकता है, क्योंकि लंबा इंतज़ार अब करवा चुके हैं। भजन सरकार के द्वारा लंबा इंतज़ार हो चुका है तो कल लगभग ये तय माना जा रहा है कि कल मंत्रिमंडल का गठन हो जाना चाहिए, जिसकी सूचना जल्द जारी हो सकती है। ऑफिशियली अभी तक इसकी कोई सूचना आई नहीं है। हमारे समाचार पढ़े जाने तक, ये वीडियो बनाए जाने तक हमारे पास इस तरीके की कोई सूचना नहीं है। लेकिन जल्दी गठन होगा और फिर से सरकार रफ्तार पड़ेगी, रफ्तार पकड़ेगी। और जिस तरीके से भजन लाल शर्मा अलग अलग जगह पर जाकर नायक की भूमिका निभा रहे हैं, वो देखने को और मिल सकता है। साथ ही उप मुख्यमंत्री भी इस तरीके की भूमिका निभाए, साथ ही मंत्रियों से भी यही जनता उम्मीद कर रही है कि इस तरीके की भूमिका में वो भी नज़र आए। तमाम तरीके की बातें हम बताते रहेंगे। जिस बात के लेकर भाजपा सरकार कांग्रेस के ऊपर हमलावर थी राजस्थान में अपराध, लेकिन वो अपराध अभी भी रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। तमाम तरीके के आज के अखबारों में आपने खबरें पढ़ी होगी कि किस तरीके से राजस्थान में दो तीन ऐसी बड़ी घटनाएँ थी, जिसमें एक घटना जिसमें चोरों ने रात को माँ, बेटी और बहू को मौत के घाट उतार दिया, चोरी के मंसूबे से वो वहाँ पर पहुँचे। तो इस तरीके की कई घटनाएँ सामने आई होगी जो आपने अखबारों के सुर्खियों के द्वारा पता चली होगी। लेकिन अहम बात कि राजस्थान सरकार यानी कि भजन सरकार, भाजपा सरकार, गहलोत सरकार की किसी भी योजना को बंद नहीं करने जा रही है, ऐसा स्पष्ट किया है भजन लाल शर्मा ने। अगला कार्यक्रम लेकर फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।